हलो गैज वेलकम बैक टो PC वाले यूटुब चैनल एंड आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेकैनिकल कीबोर्ड के बारे में बहुत सारे लोग PC बिल्ड कर रहे हैं राइजन 3 जैना चुका है तो बहुत सारे लोगों को अपना ड्रीम PC बिल्ड करना है उनको अपना गेमिंग PC बिल्ड करना है तो आप लोग को जो है वो कीबोर्ड चाहिए होगा माउस के उपर मैं कभी और वीडियो बनाऊंगा लेकिन ये वीडियो है मेकैनिकल कीबोर्ड के उपर क्योंकि अगर आप एक गेमर हो तो आपके सपना जरूर होगा कि मैं एक बार एक मेकैनिकल कीबोर्ड जरूर यूज करूँ और अगर आप एक नए PC बिल्ड कर रहे हो तो आपने एक कुछ बजट बनाया होगा कि मैं 2000 रुपे का मेकैनिकल कीबोर्ड लोगा mechanical keyboard यहां पर जो है वह अगर आप लेने के सोच रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए है and आपको मैं से बता देता हूँ कि सितने भी मैं mechanical keyboard यहां पर बताऊंगा उन सभी के links जो हैं वह description में दिये रहेंगे तो अगर आप channel को support करना चाहते हैं आप इन mechanical keyboards में interested हैं तो please description में दिये गए links जो है वह shopping करिए description में दिये गए keyboards से जो है उनको buy करिए उससे channel को support मिलेगा मैं independent content जो है वह आपके लिए लेकर आप आँगा and बस यही मुझे बोलना and बढ़ते हैं अपनी वीडियो में आगे एक और चीज़ ही हाँ पर मैं Amazon का example इसले ले रहा हूँ because Amazon जो है वो सब के लिए same है और Amazon जो है वो मैं किसी ऐसा नहीं बोल सकता कि आपके पडूस की दुकान में mechanical keyboard 500 रुपे का मिल रहा है और आपके मेरे घर के पास में जो मिल ला है वहाँ हजार रुपे का मिल ला है तो वह एक ऐसी चीज है जो कि compare नहीं की जाते है प्लस अगर आप किसी और online website पे जाते है अगर आपका keyboard खराब आता है कुछ आता है आप 10 days के अंदर replace करा सकते हो warranty पूरी मिलती है तो Amazon जो हो भले कभी-कभी overprice देता है समान लेकिन at least तुम्हें एक security मिलती है और यह all over the India same है बढ़ते है keyboard में आगे बढ़ते है वीडियो में आगे पहला keyboard जो सबसे low budget के अंदर है जो कि मैं आपको recommend करूँगा वो मैं यह करूँगा anti sports की तरफ से आने वाला MK700 multi color RGB फलाना फलाना keyboard ना यह keyboard जो है वो anti sports की तरफ से आता है anti sports एक नया brand है market में अभी हाल फिलाल में आया है ठीक है and यह जो है यह mechanical नहीं है यह 1100 रुपे खाया है बट यह mechanical नहीं है यह membrane keyboard है यह सिर्फ starting के लिए है हाँ यह वीडियो mechanical keyboards के उपर है बट मैं इसे kind of कह सकते हो honorable mention करना चाहता हूँ पर वो last year करना चाहिए था मुझे बट still ठीक है यह mechanical keyboard नहीं है बट हाँ इसके अंदर तुम्हें RGB बगरा मिल जाती है और तुम्हारा budget कम है तुम 35,000 का build कर रहे हो तो तुम साइस का keyboard है और lighting effects वगर आप control कर सकते हो anti ghosting मिल जाती है इसके अंदर आपको तो कुछ हाँ वोई gaming वाली features आपको मिल जाते हैं बाकि इसके अंदर कुछ CSGO और dota की profiles वगरा है तो अगर आप CSGO खेले रतास में कुछ mode change करने वाले options होंगे जिनसे आप अपने वो sap कर सकते हो profiles वगरा सेट कर सकते हो तो ठीक है 1100 रुपे में आपको एक decent keyboard मिल जाता है बढ़ते हैं अपने main keyboard की तरफ mechanical की तरफ बढ़ते हैं जिनका बढ़ते हैं अगर आप 1800 रुपे खर्च कर सकते हो तो आपके पास ये keyboard लाओ अब मैं आपको दो चीज़े बताएता हूँ पहली बा से इसके अंदर जो है वो cosmic white otemo blue use करता है हो सकता है kale blue switches अंतर आपको जादा देखने को नहीं मिलेगा इसकी key switches जो है वो थोड़ी wobbly है और एक और चीज़े इसके अंदर जो है ये lights की जो आपको दिख रही है अगर आप देख पारे हो तो उपर की जो escape f1 f2 वाली line है वो blue है उसके नीच वाली जो line है वो red है उसके नीच वाली जो line है वो orange है उसके नीच वाली green फिर purple और सबसे नीच वाली जो है वो white है तो ये ऐसा ही रहेगा आप ऐसा नहीं कर सकते कि पूरे keyboard को white कर दिया color में पूरे keyboard को red कर दिया जो line जिस color में आपको अभी दिख रही है ये इ कि RGBG से बोलते हैं वो नहीं है बट फिर 1800 रुपे में आप expect भी क्या करते हो ठीक है और ये आपको देखने को मिलता है अगर आप चाहो तो Cosmic White Case कीबोर्ड की तरफ जा सकते हो ये रहे इसके अंदर जो है वो blue switches और ये जो है वो cheap quality का कीबोर्ड है मतलब I mean दिखने में उतना attractive नहीं है इतना कुछ इसके अंदर तुम्हें premium feel नहीं आने वाला यूज करके बट हाँ mechanical चाहिए सस्ते में तो फिर 1800 रुपे तुम्हें खर्च करने पड़ींगे ठीक है बढ़ते है अपने दूसरी कीबोर्ड की तरफ ना हो ये जो है ये 2000 रुपे का है लेकिन 2000 रुपे में तुम्हें चोटा कीबोर्ड मिल रहा है ये तुम्हें जो है वो 10 keyless keyboard है लेकिन मैं खुद एक 10 keyless keyboard यूज करता हूँ इसके कुछ advantages है कुछ disadvantages है अगर आपके desk चोटी है तो ये बड़ा cute सा प्यारा सा लगता है बढ़िया लगता है इसके अंदर भी वोई चीज है इसके अंदर भी आपको full RGB नहीं मिलता है इसके अंदर भी आप देख रहे हो कि पूरा control नहीं है RGB के उपर आपको आपको देखो सिर्फ कुछ एक line जो है वो अगर green है तो green ही रहेगी इस ट्राइब को कुछ है इसके अंदर तो वो रहेगी प्लस यह mechanical है इसके अंदर आपको वो numpad नहीं मिलेगा बट I think games में आपको ज्यादा numpad नहीं मिलेगी कुछ games में आपको पड़ेगी like GTA 5 में कोई एक mission है जिसके अंदर आपको plane उडाना होता है numpad की keys से बट फिर आप उस controls को जो है वो assign कर सकते हो किसी और button को दे सकते हो वो control तो आप वो mission जो है वो किस वैसे भी complete कर सकते हो मैंने भी किया है ठीक है तो यह जो है वो यह आपको देखने को मिल जाते है प्लस यह वाला जो keyboard है यह जो है वो spill proof है यानि कि आप इसके बड़ पानी वानी गिरा देते हो तो tension लेने की ज़रूत नहीं है और N-key rollover, anti-ghosting और इसके अंदर कुछ चै आपको lighting effects देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पर देखो मुझे anti-sports की बाद अच्छी लेगी और नहीं मैंचन किया वाई कि each row has a specific color मतलब हर row का एक specific color है आप उसको change नहीं कर सकते ठीक है तो अब 2100 रुपे में मैंने आपको बोला था ना अच्छे mechanical keyboard जो customizable वाले आते हैं वो थोड़े महंगे आते हैं तो अगर आपको system mechanical keyboard चाहिए तो 2100 रुपे 2100 रुपे में आपको कमी मिल रही है कमी है आपको यह मिल रही है कि पहली बात आपको full-size keyboard नहीं मिल रहा है दूसरी चीज़ अगें वो preference के उपर कुछ लोगो full-size पसंद होता है कुछ लोग मेरी तरह होते हैं जोनको full-size keyboard पसंद नहीं होता है मुझे चोटे keyboard पसंद है ठीक है और प्लस इसके अंदर आपको full RGB नहीं मिल रहा है तो पर अगें 200 रुपे में सस्ते में चाहिए तो फिर और क्या चाहते हो ठीक है लेकिन अगर आप थोड़ा सा और खर्च कर सकते हो जो कि मैं आपको बोलनूँगा का आप कर लो थोड़े चौमीन मुमोस खाना बं कीबूर्ड मिल जाता है इसमें भी फिर वही बात है कि हर रोगा जो हो specific color है एंटी गूस्टिंग अगर आपको देखने को मिल जाती है इसके अंदर भी यह भी जो है वह पिल प्रूफ है सो अगें वही वाटर प्रूफिंग वारी चीज आपको मिल जाती कि पानी आप घरा हमारा जो नया keyboard है यह इसके अंदर आपको कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली तो अपना जो अगला keyboard है वह आता है Cosmic Byte के तरफ से ठीके दूसरी बात यह 27 रुपे में यह 3000 के अंदर अंदर है ठीके ब्लू सुचिस के साथ आता है और पहली बात आप इसकी फोटोस से देख सकते हो इसमें पूरा keyboard ब्लू है यह वाली फोटोस देखो आप पूरा keyboard परपल या पिंक टाइप का है इस वाली में देखो आप पूरे keyboard को उपर वाली जो रहों पिंक है और नीचे वाली जो हमने इसमें दिखाता हम तो इसमें ऊपर वाली ओरर यह फिर से अधिरगर Надо को मिला तो आप तो आप को चीज़ प्लगवी ने दोरान आपकी खलाईयां जो है वो दर्थ कर जाती है तो wrist rest जो है वो आप use कर सकते हो इसका जो कि एक बहुती बढ़िया बात है अब लेकिन इसके साथ एक disadvantage यह है लेकिन इसकी ski boat की एक disadvantage है वो disadvantage यह है कि इसका जो cherry cherry mx नहीं है इसके अंदर Chinese blue switches है लेकिन अगर आप इसके brown switches वाले version की तरफ जाओ तो brown switches वाले version में देखो इसमें अंतर काफी है प्राइज में यह 3500 रुपे के आसपास का है अभी पता नहीं क्यों 3500 का बेच रहे हैं इस keyboard को जबकि अगर आप एक red gear का keyboard है वो हाला कि मैं recommend नहीं करूँँगा वर्जिन की प्राइज जो है वो लगभख सेम है और यह लोग पता नहीं क्यों Cosmic White वाले ब्राउन वाले को जो है वो मेहंगा बेच रहे हैं क्योंकि मैं मेरको personally blue के मुकाबले brown switches ज्यादा पसंद है अगर आप start कर रहे हो तो मैं आपको यही recommend करूँगा कि आप blue के साथ भी जा सकते हैं कोई दिक्कत अली बात नहीं है मेरा personal taste है कि मुझे brown पसंद है आपको हो सकता है blue अच्छे लगे आपको इसका clicky sound अच्छा लगे यह personal preference के उपर है अगर आपको best mechanical keyboard लेना है सस्ते में बढ़िया अगर आपका budget जो है वो जादा नहीं है तो मैं recommend करूँगा कि हो सकते तो यह Cosmic Byte वाला लो लेकिन अगर आपका budget कम है तो आप यह बाकी के mechanical keyboard ले सकते हो और अगर market में कोई और options है तो उनके अंदर कुछ all limited features है इसलिए मैंने उनको include नहीं किया हो सकता है आप यह वो वीडियो future में देख रहे हो तो market में नहीं keyboard आते रहते हैं price कभी sale में उपर जाती है नहीं नीचे आती है हो सकता है कोई ऐसा keyboard हो जो मैंने यहां पे include ना किया हो false marketing करते हैं और कभी-कभी आप लोग को लगता है क्यों mechanical keyboard होता नहीं है just like this one ठीक है तो इसके हला कि false marketing नहीं की है बट दिखने में देखो ऐसा लग नहीं रहे कि है mechanical keyboard हो का लग रहा है और कई-कई लोग उससाब से ले भी लेते हैं तो वो चीज़ है और अगर आपका budget extreme है आपको कोई budget restrictions है यह नहीं तो फिर मैं आपको recommend करूँ कि क्यों ना आप ले लो Corsair की तरफ से आने वारा K95 RGB Platinum मात्र 15,000 रुपे के आसपास है इतने में जो है वो तो CPU या फिर एक decent graphics काड़ा जाता है बाट Corsair है यार Corsair premium brand का support देखने को मिलता है कहीं पे भी तुम्हें कमी देखने को नहीं मिलने वाली इस keyboard में volume scroll से लेके rest rest से लेके बढ़िया genuine cherry MX switches से लेके brightness control, software RGB control ARGB जो है वो इन सब चीज़ों का पे support मिलता है और again Corsair जासा brand है come on Corsair समझ रहे हो Corsair Corsair जासा brand समझ रहे हो Corsair समझ रहे हो Corsair Corsair तो इस टाइप का अगर keyboard लेना है तो वो भी ले सकते हो K95 RGB Platinum link description में दिया रहेगा और MX Speed और MX Brown दो options के साथ ही आता है लेना चाहू तो ले सकते हो अबीद तो तुमको आज़ी को पसंद आई होगी दन्याबाद बाबाई टेक केर गईज